हमने 8 घंटा पहले राजमा को भीगो के रखा है अब इसमें आखा मासाला डालेंगे और इसको वाइल करने के लिए रखेंगे और थोड़ा साल ढाल दिया है और वाइल करने के लिए चला दिया है रेस्पी कुकिंग फास्ट चैनल में आपका स्वागत है वेल्कम है चलिए देखते हैं राजमा मसाला रेसिपी आज बनाने जा रहा हूँ अभी तक आपने अगर मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबाए यह देखिए हमारा राजमा पूरी तरह से पक चुका है एदम गल चुका है देखिए वाभी दिखा रहा है का यह देखिए है है यह देखिए है कि तब हम इसके सदेखी मारने को तैयारी कרג्ये तो हमने पहले से मसाला पीश करता है इसमें हल्दी है धनिए है जीरा है अब लाल मिरची है गर्लिक है और लसुन है यह और यह रखाया और यह चौपिंग करका रखा है के वराफियों गेडंजर टोमेटों तो चलिया स्टार करते हैं हमने फ्लिह एक जला लिया कड़ाही बेठा दिया और उसमें मस्टेड ओयल का यूच कर रहा है और इसमें अब हम जीरा डालेंगे इसके बाद जो लसुन काटके डखा है फाइन चॉपिंग उसको डालेंगे अब हमारा जीरा लाल हो चुक्या है अब हम लसुन डालने वाले है अब लसुन ब्राउन होएगा उसके बाद प्याच को डालेंगे और प्याच को भी ब्राउन करेंगे यह देखिए दोस्तों हमारा लासुन ब्राउन हो चुका है अब इसमें हम प्याच डालेंगे यह डाल दिया तीन चार लाल मिर्ची अगर आपके पास लाल मिर्ची नहीं है ता आप ग्रीन चिल्ली का भी कुछ कर सकते हैं अब ओनियन डाल रहा है अब यह ओनियन को भूनेंगे और ब्राउन करेंगे उसके बाद जो हमने मासाला पीच के रखा है वो मासाले को डालेंगे और दस मिनिट तक भूनेंगे यह देखे दोस्तो हमारा ओनियन ब्राउन हो चुका है अब इसमें हम पीचा हुआ हुआ मसाला डालेंगे जो हो मेड श्टाइल में पीच के रखे हैं कोई पाउडर यूज नहीं कर रहा है यह मसाला पीचा हुआ है बिल्कुल घर के जैसा टेस्ट लगेगा खाने में मजा आ जाएगा इतना टेस्टी बनेगा कि आप उंगली चाटते रहा जाएगा चलिए तो फिर हम मसाला को भूनते हैं मुद्ध करें कोई तो क्रीक करने मुद्ध कर दोब जाएगा तो जाए अब जाएगा दिन्हसरे हम पानी जारान जरेगे इंड कुल भी अभी जो हम ने पर अब्राज मान वाइल करके रखा है उसका पानी इसमें थोड़ा सा डालेंगे की मासाला पकड़ेना चिपकेना यह देखिए है हमने राजमिय का पानी डाल दिया जो बॉइल करका था उसका अब देख कितना मस्त कलर आ रहा है अब अब थोड़ा टाइम आब भूने के बाद इसमें हम टमाटो को अड़ करेंगे दोस्तों टमाटों पहले डालने से क्या होता है कि मसाला बरोबर पक्ता में है इसलिए टमाटों को थोड़ा टाइम के बाद डालते हैं यह हमने थोड़ा नमक डाल दिया इसलिए थोड़ा डाला कि पहले से हमने नमक राजमा को वैल करने के टाइम पे डाल के रखा था अब इसमें हम कटा हुआ टमाटो आड़ करेंगे जो जिंजर जो दिख रहा है लंबा लंबा इसको हम गार्नेशिंग के लिए लाश्ट में डालेंगे कि चलिए तो अब मसाला बुना चुका है टमाटो डाल रहा हूं अब टमाटो को और पांच में बूनेंगे उसके बाद इसमें राजमा जो वैल करके रखे उसको इसमें एड़ कर देंगे मलब डालेंगे यह देखिए टमाटो अपना पानी छोड़ चुका है और कलर भी मचता रहा है अब भी अपने घर पर इस स्टैल में राजमा बनाई है और देखिए कितना टेस्टी बनता है और आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब लें और बेल आइकन को दबा लें और भी बहुत सारे वीडियो हो में डेश्टाइल में मैं डालूंगा अगर आप बोलेंगे अगर कोमेंट में बताएंगे कुछ तो अब इसमें का मैं जो पत्ता है तेज पत्ता दिख रहा है जो हमने बॉल करने का टाइम पर डाला था बड़े इलाची दो पीछ डाला था और दो ग्रीन इलाची डाला था उसको निकाल लेंगे कि इसलिए निकाल लेंगे कि किसी किसी के पसंद नहीं है और ओदात तो आता है तो उसका टेस्ट खराब खाने का टेस्ट खराब आते हैं इसलिए अभी तो उसका फेवर उसमें चला गया है अभी इसलिए उसको हम बाहर निकाल लिए अब हम राजमा को गडाई में डालें बहुत से लोग राजमा में दही भी डालते हैं राजमा का कलर आने के लिए लेकिन हम दही का विज नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमारा और डड़ी ऐसे ही कलर मसता जाए है और खाने में भी मज़ा जाएगा यह देखिया हमारा राजमा बॉयल हो चुका है पुरी तरह से मसाला भी पक चुका है जो हम दे अधरक काट के रखा है लंबा लंबा उसको गार्नेशिंग के लिए डालेगा इसमें उपर से है और थोड़ा धनीय पत्ता डालेगा और खाने के लिए मज़ाए को राजमा और चावल चावल के साथ खाने में मज़ा आता है इसलिए चावल बना ले और रजमा बनाए और खाए राजमा शेहत के लिए अच्छा है यह देखिए हमने अभी जिंजर को इसमें डाल दिया आप चाहे तो ग्रेंचेली भी ऐसा ही कटिंग करके लंबा-लंबा डाल सकते हैं गारनीशिंग के लिए कि देखने में अच्छा लगेगा और खाने में भी मचा जाएगा तो चलिए हमारा राजमालिबा चाहिए